तुम पहले से डरे हुए हो और फिर तुम अपने दोस्त को फोन करके पूछते हो कि भैया तेरी तैयारी कितनी है। वो आपको एक ही जवाब देता है कि भैया मैं तो 10 घंटे पढ़ चुका हूँ, मैं 12 घंटे पढ़ चुका हूँ, 15 घंटे पढ़ चुका हूँ। और उसका ये जवाब सुनकर आपका डिमोटिवेशन पीक लेवल पे चला जाता है। आप फिर अपने आप पे शक करने लग जाते हो कि क्या मेरी भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है, क्या मैं भी इतना अच्छा एग्जाम में कर, परफॉर्म कर पाऊंगा जितना अच्छा ही मेरा दोस्त कर पाएगा। दोस्तों यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है कि हम अपने एग्जाम टाइम पीरियड को बहुत ही गलत तरीके से बिताते हैं। हमें यही सीखना होगा कि जब हमारे एग्जाम में एक या दो दिन रह जाएं तो हमें अपने उस एग्जाम के लिए किस प्रकार अपना फोकस करना होगा। हाय एवरीवन, मैं हूं आपका Sameer bhaiya और आज हम बात करेंगे आपके एग्जाम के बारे में। दोस्तों आज मैं कोई आपको टॉपिक नहीं पढ़ाऊंगा, आज मैं कोई आपसे किसी स्ट्रेटजी किसी टिप्स की बात नहीं करूंगा। आज हम बात करेंगे आपकी पढ़ाई के बारे में। देखो एग्जाम बिल्कुल करीब आ चुका है, आप लोगों ने बढ़िया तैयारी कर ली है। इतना मैं आप सबको जानता हूं कि आप में से किसी ने भी ऐसी परफॉ-, ऐसी, अ, तैयारी नहीं करी होगी जिसका रिजल्ट आपको पहले से पता है कि नहीं जी ये मेरा मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे या फिर ये मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। आप में से जितने भी लोग हैं सबको यही उम्मीद है कि हाँ हम बहुत अच्छे परफॉर्मेंस देंगे एग्जाम में और बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे और अपना सिलेक्शन करेंगे। दोस्तों ये एग्जाम टाइमिंग में आपको ये फीलिंग आती है कि हमने सब कुछ तो पढ़ ही लिया लेकिन मुझे कुछ याद नहीं है, और हमें बस यही डर लगा रहता है कि क्या हम अपने एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। दोस्तों मैं आपको बस एक ही बात बोलना चाहूंगा कि खुद पे भरोसा रखना। देखो एग्जाम टाइमिंग में खुद पर भरोसा रखना ये बहुत बड़ी चीज होती है, क्योंकि आधे से आधे से ज्यादा लोगों का एग्जाम इसलिए खराब होता है क्योंकि उन लोगों को खुद पे भरोसा नहीं होता। वो लोग ये सोचते हैं कि जो मैंने पढ़ाई करी है क्या एग्जाम में मुझे याद रहेगा, जो मैंने चीजें समझी हैं, जो मैंने चीजें अच्छे से पढ़ी हैं, क्या वो मुझे पेपर में मुझे अच्छे से रिमाइंड में आ, आ, आ पाएंगी। क्योंकि हम हमेशा अपने आप को दूसरों से कंपेयर करते हैं। आपने अपने दोस्त को फोन किया, उससे पूछा कि भाई तेरी तैयारी कित-, कितनी चल रही है, उसने आपको यही बोला कि भाई मैं 10 घंटे पढ़, पढ़ चुका हूँ, मैं 12 घंटे पढ़ चुका हूँ। भले ही वो झूठ बोल रहा हो। और मजे की बात क्या है, आप कभी भी डफर बंदे को कॉल करके नहीं पूछोगे, आपको पता है ये तो नालायक ने कुछ नहीं करा होगा। आप, आप हमेशा टॉ-, आप, आप हमेशा खुद का कंपेरिजन टॉपर से करते हो। अब ये सोचते हो कि टॉपर ने कितनी पढ़ाई करी है। दोस्तों यही सबसे बड़ी गलती होती है। अब इन सब, इन सब चीजों को इस प्रकार समझ लो। मान लीजिए आप अपनी जिंदगी में कुछ पैसे कमाते हो, अपनी मेहनत से कुछ पैसा कमाते हो, आप 500 कमाते हो, 1000 कमाते हो, 1 लाख, कुछ भी कमाते हो, जो आप भी अर्न करते हो तो वह आपकी अपनी मेहनत के पैसे होते हैं। मुझे सच बताना, जो आपकी मेहनत के कमाए हुए पैसे होते हैं, आपकी नजरों में उनकी वैल्यू क्या होती है? बहुत टॉप लेवल की वैल्यू होती है ना। शायद हो सकता है कि दुनिया की नजरों में वो 500 हजार रुपए हो, लेकिन वो आपकी नजरों में 500 हजार होते हैं। मतलब आपके लिए वो हजार होते हैं, किसी के लिए हजार होते हैं। समझो मेरी बात को। तो उसी प्रकार जो आप अभी एग्जाम देने वाले हो, आप जो अपने एग्जाम के अंदर परफॉर्मेंस देने वाले हो, उसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट आपका कमाया हुआ है। उस, उस रिजल्ट को कमाने के लिए आपने जी जान लगाई है, जी तोड़ मेहनत करी है। तो दुनिया का कोई भी शख्स इस बात के लिए बिल्कुल हकदार नहीं है कि वो आपको आपके रिजल्ट पे जज कर पाए, क्योंकि आपको पता है कि आप अपनी जिंदगी में आज नहीं तो कल बहुत अच्छे से अच्छा करोगे। किसने कह दिया कि ये जो एग्जाम है आपकी जिंदगी को तय करेगा कि आप अच्छे हो बुरे हो? किसने कह दिया कि इस एग्जाम के बलबूते आपकी जिंदगी का कंप्लीट सिनेरियो डिस्कस हुआ? नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। जरूरी नहीं है कि हम कि मतलब अभी इमेजिन करो कि जैसे पहले जमाने में हर मूवी का दी एंड हो जाता तो वो खत्म हो जाया करती थी। जैसे पहले जमाने की मूवीज आती थी, दी एंड हो गया, हीरो हीरोइन कुछ भी हो गया, शादी हो गई उनकी, या हीरो ने उसे मार दिया, विलन को मार दिया, दी एंड हो गया। लेकिन आज की डेट में आज जो मूवीज आती हैं, आज यार हर मूवी का रीमेक बनता है। इसका मतलब यही है कि अब जमाना बदल चुका है। पहले क्या होता था, अगर पेपर खराब हो जाता था तो बंदा जो है डिप्रेशन में चला जाता था और आधे से ज्यादा लोग तो सुसाइड कर लिया करते थे। ये आपने बहुत सारी चीजें सुनी होंगी, लेकिन मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, अपने आप को डिमोटिवेट मत करना। ध्यान रखना, जैसे मूवीज का पार्ट टू बनता है ऐसे आप भी अपना पार्ट टू लेकर आइएगा। इन केस अगर पेपर खराब होता है तो टेंशन नहीं लेनी है, डिमोटिवेट बिल्कुल नहीं होना है। ध्यान रखना, आपके पास जिंदगी में बहुत सारे मौके मिलेंगे खुद को प्रूफ करने के। पता है हमारी सोसाइटी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? हमें ना दुनिया वाले जीने नहीं देते, बिल्कुल नहीं जीने देते। मतलब आ, सिंपल सी बात है, हमारे घर वालों को ये मैटर नहीं करता कि मेरे बच्चे ने मेहनत कितनी करी है। वो सिर्फ इतना बोलते हैं कि आपको जो जो उनके बच्चे का जो रिजल्ट है वो हमें पड़ोसियों को दिखाना है, वो अपने खानदान के जो है हमारे चाचा चाचू को दिखाना है, वो अपने खानदान के ताया ताई को दिखाना है, वो अपने खानदान के मामा के बच्चों से जो है कंपेयर किया जाएगा, वो शर्मा जी गुप्ता जी को दिखाना है, वो शर्मा जी के बच्चे से कंपेयर किया जाएगा। ये गलती हमारे माँ बाप की सबसे बड़ी होती है। हमारे माँ बाप को सिर्फ हमारे रिजल्ट से हमसे मतलब होना चाहिए और इस बात से बिल्कुल भी मतलब ना हो कि आसपास के लोगों के, के, के कितने मार्क्स आ रहे हैं, वो कितना परफॉर्म कर रहे हैं। अब मैं आपको एक बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, आपका बिल्कुल एग्जाम सर पर है और आपको बस यहाँ पे मेरे साथ में छह बातों का ध्यान रखना है। छह बातें मैं अभी आपको बताऊंगा, अभी स्क्रीन पे आपके एक एक करके छह बातें आएंगी, बस आपको उन सब बातों को अपने दिमाग में बहुत बढ़िया से रखना है। देखो, सबसे पहले यही है कि जो भी आपने अभी तक पढ़ाई करी है, आखिरी समय में आपको वो रिवाइज करनी है, आपको उसको बहुत अच्छे से रिवीजन करना है, क्योंकि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? आपको ये पता लग जाता है कि कहाँ पे आपकी क्या कमी है। यदि आप किसी टॉपिक को एक बार और रिवाइज करते हो तो पॉलिश, जैसे जैसे हम किसी जूते को पॉलिश करते हैं तो वो निखर के आता है, हम और पॉलिश करते हैं तो वो और निखर के आता है। जितनी बार हम पॉलिश करते रहते हैं तो उसका निखार आता जाता है। ध्यान रखना, उसी प्रकार आपको पढ़ाई करनी है, उसी प्रकार आपको रिवीजन करना है। तो सबसे पहली चीज आपको रिवीजन करना है, रिवीजन बिल्कुल भी आपको नहीं छोड़ना। दूसरी चीज ध्यान रखना, जब एग्जाम के लिए एक या दो दिन रह जाए, इस एग्जाम की बात नहीं कर रहा मैं, दुनिया के सारे एग्जाम की बात कर रहा हूँ। जब आपको एग्जाम के लिए एक या दो दिन रह जाए तो कभी भी गलती से भी किसी भी प्रकार का सैंपल पेपर या कोई भी प्रकार का मॉक टेस्ट। सेकंड पॉइंट है no sample paper. Second point है नो सैंपल पेपर, किसी भी प्रकार का आपको सैंपल पेपर अटेम्प्ट नहीं करना। क्यों नहीं अटेम्प्ट करना? क्योंकि दोस्तों सबसे बड़ी गलती होती है कि हम एग्जाम टाइमिंग में सैंपल पेपर या मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं और कभी-कभी होता है कि हम डिफिकल्ट लेवल का क्वेश्चन पेपर जो अटेम्प्ट कर लेते हैं और ऑब्वियस सी बात है हमसे डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं।
ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हो तो आपसे वो क्वेश्चन जब नहीं होंगे तो आपका motivation पीक लेवल पर चला जाएगा, डीमोटिवेशन पीक लेवल पर चला जाएगा और आप, आपका motivation डाउन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास समय नहीं है अपने को दोबारा से रिवाइज करने का चीजों को। तो please don't try any sample paper और any mock test at the time of exam और बिफोर वन और वन और टू डेज, राइट। तीसरी चीज आपको बहुत ज्यादा ध्यान से, अ, बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है कि खबरदार किसी ने भी अपने किसी दोस्त से बात करी एग्जाम के दो तीन दिनों के बीच में, आपको अपने किसी भी दोस्त से किसी प्रकार की बात नहीं करनी है। इवन बात इसलिए भी नहीं करनी है क्योंकि पहली बात तो ध्यान रखना, दुनिया में अगर सबसे, सबसे ज्यादा अगर आपको कोई डी-, डीमोटिवेट करेगा तो वो आपके दोस्त होंगे। ये बात बिल्कुल सच है, बिल्कुल सत्य है ये बात। क्यों? क्योंकि वो हमसे ये पूछ लेगा कि तूने कितना पढ़ा है, और जब आप अपना बता दोगे, क्योंकि आपने पढ़ाई नहीं करी है, आपने कम पढ़ाई करी है, वो आपसे झूठ भी कह सकता है अपने नंबर बढ़ाने के लिए कि मैंने इतने घंटे पढ़े, मैंने इतने घंटे पढ़े, आप डीमोटिवेट हो जाओगे। वो पता नहीं क्या क्या क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर लेगा, आ, आपसे ऑब्वियस सी बात है क्वेश्चन शायद ना आते हो, आपको शायद उन क्वेश्चन के बारे में ऑन द स्पॉट ना पता हो, और आपको motivation बहुत ज्यादा डाउन हो जाएगा। तो दूसरी, अ, तो तीसरी बात थी कि आपको किसी भी दोस्त से एग्जाम टाइम में बात नहीं करनी है। चौथी सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपका जो मोबाइल फ़ोन है ये सबसे बड़ा शैतान है। अगर हमें किसी ने बर्बाद किया है तो वो मोबाइल फ़ोन के मिसयूज़ ने बर्बाद किया। हमें मोबाइल फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना आता, आपको सिर्फ ज़रूरी काम के लिए मोबाइल फ़ोन को रखना है। मैं तो आपको सजेशन दूंगा कि आप अपने, अगर आपको मोबाइल फ़ोन से पढ़ाई कर रहे हो, क्योंकि आज का दौर टेक्नोलॉजी का है, आप मोबाइल में ही सब कुछ पढ़ाई होती है, तो आप अपने मदर या फादर इनके मोबाइल में से या किसी और मोबाइल फ़ोन से स्टडी करो या आप टैबलेट से पढ़ाई करो। अगर आपके पास ये रिसोर्सेज हैं, आप अपना पर्सनल मोबाइल बिल्कुल अलग कर दो। मैं ये नहीं कहता हूँ बिल्कुल ऑफ करके रख दो, हो सकता है कुछ अर्जेंट कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो, बट उसको आप अपने पास से दूर कर दो। Please stay away from the phone, mobile phone से बिल्कुल दूर रहो। आपका मेन फोकस पढ़ाई पे रहना चाहिए। चौथी पांचवी सबसे इंपॉर्टेंट बात, जितने भी आपने पढ़ाई करी है, जिस दिन आपका पेपर है, मान लीजिए आपका पेपर मॉर्निंग में है या कितने बजे भी है, सुबह पाँच बजे उठो, सुबह चार बजे उठो, और दो से तीन चार घंटे में, दो से तीन या चार घंटे में आप पूरा रिवाइज करो। ध्यान रखना, एग्जाम से पहले कभी-कभी क्या होता है कि एग्जाम से पहले पढ़ाई करी हुई चीज हमें एग्जाम में दिख जाती है और ये एक तरह का motivation है। मान लीजिए आप सीधा उठ के पेपर देने चले गए तो ऐसा फील होता है कि हमने कुछ नहीं करा, लेकिन जब हम रिवीजन करके जाते हैं पेपर से, पेपर वाले दिन, ये मेरी स्ट्रेटजी, पेपर वाले दिन आप पढ़ के जाओ, थोड़ा सा रिवाइज करके जाओ, तो आपको बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। ये बहुत अच्छी चीज रहेगी आप लोगों के लिए। एंड लास्ट छठी चीज, आपको अच्छी नींद लेनी है। प्लीज आप लोगों को एग्जाम वाली रात, मान लीजिए कल सुबह पेपर है तो आज रात को आपको बहुत बढ़िया, बहुत बिंदास तरीके से आपको नींद लेनी है। तो ग-, दोस्तों ये सब चीजें आपको फोकस करनी है। होप सो आप लोगों का एग्जाम बहुत अच्छा हो। मिलते हैं गाइज आगे के नए सेशंस में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अपने माँ बाप का नाम जरूर रोशन करिएगा। Have a nice day, thank you, bye bye, take care.